हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। आज हम लोग PostgreSQL PostgreSQL कॉन्फ जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल रहती है पोस्टग्रेस की, जहां से कि आप पैरामीटर सेट कर सकते हैं, वो फाइल को समझने वाले हैं। तो ये पूरा फाइल अपन कंप्लीट नहीं करेंगे एक बार में, क्योंकि अपन जैसा जैसा आगे यूज़ करते जाएंगे, जो भी पैरामीटर सेट करेंगे अपन उसको समझते जाएंगे। तो सबसे पहले ये फाइल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जब भी चेंज करते हैं तो वेरी केयरफुल। तो जनरली एक और फाइल होता है पोस्टग्रेस जस्ट ऑटो करके, वो बाद में समझेंगे, तो उसके थ्रू अपन जनरली चेंज करते हैं। लेकिन मैं इसका पूरा डिटेल बताता हूँ कि क्या यूज है, कैसे चेंज करेंगे, इवन आप डेटाबेस में कहाँ पे देख सकते हैं। तो डेटाबेस के लिए एक पीजी फाइल सेटिंग होती है, जो भी आप फाइल सेटिंग में करेंगे आप यहाँ से उसको देख सकते हैं। तो अपन एक डेमो भी करेंगे जिसके थ्रू अपन फाइल चेंज करेंगे। फॉर एग्जांपल कोई भी पोर्ट है, यहाँ पे देखिए पोर्ट दिख रहा है, तो याद होगा अपन इंस्टॉलेशन के समय अपन ने जो पोर्ट दिया था वो पोर्ट यहाँ पे दिखा रहा है, देखिए फाइव फोर थ्री टू। या मैक्स कनेक्शन कितने अलाउ है आपको, हंड्रेड मैक्स, यदि हंड्रेड एंड वन कनेक्ट करेंगे तो वो अलाउ नहीं करेगा। तो ये जो सारी सेटिंग होती है ये इंस्टॉल कहाँ पे होती है आपकी पोस्टग्रेस डॉट कॉन्फ, ये फाइल कहाँ पे रहती है, ये सारा अपन डेमो के थ्रू देखेंगे। एंड इस फाइल को ओपन करेंगे एंड इस फाइल को समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें क्या क्या रहता है, क्या क्या डिटेल रहता है, आप किस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो अपन चेंज करेंगे एंड डेटाबेस में जाके देखेंगे कि भाई अपना चेंज हुआ कि नहीं। जैसे यदि मैं फाइव फोर थ्री से बोलता हूँ फाइव फोर फोर, तो मेरा फाइव फोर फोर दोनों से कनेक्ट होता है, फाइव फोर थ्री टू से कि फाइव फोर से। इस तरह का अपन कुछ भी डेमो करके देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसको समझते हैं कि ये फाइल रहती कहाँ पे है एंड then अपन उसको डेमो करते हैं कि चेंज करके देखेंगे कि क्या चेंज हो रहा है। तो चलिए यहाँ पे मैंने पूरा अपना फुल स्क्रीन शेयर कर दिया है। अपन सबसे पहले देखते हैं कि ये फाइल की लोकेशन क्या रहती है। तो अपन ने देखा था कहाँ पे इंस्टॉल किया अपन ने, पोस्टग्रेस प्रोग्राम फाइल के अंदर एक फोल्डर रहता है पोस्टग्रेस। आपका वर्जन नंबर मेरा सिक्सटीन है, हो सकता है आपका सेवनटीन एटीन, यदि आप फ्यूचर में देखेंगे तो वो फोल्डर के वर्जन पे जाएंगे। उसके अंदर क्या रहता है अपना डेटा। डेटा के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये पोस्टग्रेस ऑटो इस तरह का, ये पोस्टग्रेस, तो ऑटो अपन बाद में समझेंगे। यदि अभी ही ओपन करेंगे तो इसके अंदर, क्योंकि अपन ने नया इंस्टॉल किया, कुछ भी डिटेल नहीं रहेगा। लेकिन आज का जो अपना टॉपिक है, अपना ये जो पोस्टग्रेस डॉट कॉन्फ फाइल है इसका है, तो इसको आप डबल क्लिक करेंगे एंड ओपन करेंगे। तो केयरफुली करिएगा, सिर्फ मैं ये आपको दिखा रहा हूँ फ्यूचर में, लेकिन आप किस तरह से इसको चेंज कर सकते हैं। तो मैंने इसको देखिए साइज बड़ा कर दिया है। तो सबसे पहले अपन इसको समझते हैं कि ये फाइल होता क्या है, इसमें क्या क्या डिटेल हो सकती है। तो PostgreSQL dot conf तो क्या है, पोस्टग्रेस कॉन्फ़िगरेशन फाइल। तो इसके थ्रू जो भी आपके कॉन्फ़िगरेशन रहते हैं वो कॉन्फ़िगरेशन आप चेंज कर सकते हैं। तो this file consist line of the form, मतलब क्या रहेगा आपका, लाइन में ऐसे डिटेल रहेंगे जहां से आप चेंज कर सकते हैं। तो अब आप ये रीड कर लीजिएगा बाद में।
तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या रहता है कि आपको क्या क्या करना है। तो सबसे पहले एक रहता है कि आप जब भी चेंज करेंगे, the file is read server stand up and when the server received a sign up signal. If you edit the file running system, you have to sign up the server for the changes. तो क्या करेंगे आप जब भी चेंज करेंगे, तो हो सकता है मैंने फाइल ओपन करी एंड मैंने हंड्रेड, फॉर एग्जांपल मेरा है कि हंड्रेड एम बी से मैंने टू हंड्रेड एम बी कर दिया, तो वो इमीडिएट जो चेंज है वो रिफ्लेक्ट नहीं होगा जब तक कि आपको, यदि आप विंडो पे या कमांड लाइन या लाइनक्स पे कर रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपने एक यूटिलिटी देखी थी P G S C T L, जहां से रीस्टार्ट करते थे स्टार्ट करते थे, उसको आपको क्या करना पड़ेगा, रीलोड करना पड़ेगा। तो आप जैसे ही रीलोड करेंगे तो जो फाइल है वो रिफ्रेश हो जाएगी। एक दूसरा ऑप्शन रहेगा कि आप डेटाबेस में जाएंगे, वहाँ पे एक आपका इनबिल्ट फंक्शन रहता है P G underscore reload underscore conf, उसको आपको रन करना पड़ेगा। आप सीधा क्या करेंगे, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम और सेलेक्ट पीजी रीलोड कॉन्फ। तो ये अपन अभी डेमो में समझेंगे कि किस तरह से अपन चेंज करके देखेंगे एंड वो रिफ्लेक्ट हो रहा है कि नहीं। एंड कुछ पैरामीटर क्या रहेंगे कि कुछ पैरामीटर ऐसे रहेंगे जहां पे आपको रीस्टार्ट करने की जरूरत नहीं है एंड जहां पे कुछ पैरामीटर को रीस्टार्ट करने की, तो जहां पर नीचे देखेंगे तो उनमें लिखा रहेगा कि कौन से पैरामीटर आप चेंज कर रहे हैं, उनको आपको रीस्टार्ट करना पड़ेगा। ये तो होगा ये सिंपल बेसिक कि आप चेंज करते हैं तो कब रिफ्लेक्ट होगा। इसके बाद इसमें जो भी मेमोरी यूनिट है कि मैं यूनिट का डालूंगा, मैं जैसे ही बी डालूंगा मतलब उसकी मैं बाइट की बात कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ हंड्रेड बाइट से टू हंड्रेड बाइट कर रहा हूँ, मतलब टू हंड्रेड बी बाइट की बात कर रहा हूँ। ऐसे के बी रहेगा, हंड्रेड के बी से टू हंड्रेड के बी या हंड्रेड से one zero two four K B, तो वो क्या रहेगा, किलोबाइट रहेगा। एम बी किससे रिप्रेजेंट करेगा, मेगाबाइट, गीगाबाइट, टेराबाइट, तो ये यूनिट हो गए काय के, अपने मेमोरी के। इसके बाद होगा आपका टाइम चेंज कर रहे हो कि मेरा मिनट, आवर्स, तो उसके लिए क्या क्या रहेगा, यू एस जहां पे लिखा रहेगा, मतलब मैं क्या की बात कर रहा हूँ, माइक्रो सेकेंड की बात कर रहा हूँ। एम एस रहेगा milli second, ten milli second, twenty milli second. मैं बोलता हूँ delay time ten milli second से ट्वेंटी कर रहा हूँ, तो वो क्या रहेगा, एम एस लिखूंगा मतलब मिली सेकेंड, एस लिखेंगे मतलब second, M I N minutes, hours के लिए एच, एंड यदि मुझे वन डे का करना है कि एवरी डे मेरा रीस्टार्ट हो, एवरी डे रिफ्रेश हो, यदि वहां पे क्या लिखा रहेगा, टी लिखा रहेगा। ठीक है, फाइल की लोकेशन अपन ने अभी समझ ली है कहाँ पर थी। अभी थोड़ा नीचे आते हैं, यहाँ पे क्या है, फाइल लोकेशन। जो अपन ने फाइल लोकेशन है आपको याद होगा, अपन ने जो वीडियो नंबर टू था जहाँ पे अपन ने कॉन्फ़िगरेशन सेट किया था, तो क्या किया था अपन ने, एक तो बिट डायरेक्टरी सीट कर, सेट करी थी, दूसरा था अपना पीजी डेटा।
तो वो इस सेम डायरेक्टरी पे अभी अपन ने देखा है यहाँ पे जाके कि अपना कहाँ पे है, तो ये अपन ने डेटा सेट किया हुआ था, तो वो सेम लोकेशन है एंड इसके अंदर ये फाइल रहेगी। तो वो अपन ने ओपन करी तो वो फाइल का पाथ दिखा रहा है। ये अदर फाइल है, एच बी ए फाइल, जिनको अपन फ्यूचर में देखेंगे तो वो सारा डिटेल यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके नीचे चलते हैं, अभी स्टार्ट होते हैं अपने कॉन्फ़िगरेशन। तो यहाँ पे देखिए कनेक्शन डिटेल यहाँ पे है, यहाँ पे अपने ये पैरामीटर स्टार्ट हो गए हैं। तो आप सेम पैरामीटर अपना एक डेटाबेस में टेबल रहती है उसको भी अपन समझेंगे कि कहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपका कनेक्शन, यहाँ पे जो ये हैश दिख रहा है मतलब ये कमेंट है। आपको जब भी कमेंट लिखना रहेगा, यदि मैं कुछ भी कमेंट लिख सकता हूँ, यदि कुछ मिसिंग है तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे मैं कमेंट डाल सकता हूँ। तो ये क्या होता है, सिर्फ डिटेल है, आपका इंफॉर्मेशन आपका डेटाबेस में कैप्चर नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे आप कमेंट डाल सकते हैं। तो आपने जितना भी देखा, ये देखिए एक एक तरह से डॉक्यूमेंट मेंटेन किया है, तो ये डॉक्यूमेंट के लिए रहता है। एंड ये कमेंट करना है, जैसे अभी मेरा है बाय डिफॉल्ट लिसनर एड्रेस क्या डला हुआ है, स्टार, तो यहाँ से ये पैरामीटर हो गए हैं। तो ये जो पहला वर्ड रहेगा ये मेरे पैरामीटर स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए ये सारे पैरामीटर है। तो ये जो जितना भी पैरामीटर है जो कि मेरा एक डेटाबेस के अंदर रहेगा, एंड अपन ने ऊपर देखा है कि एक फंक्शन रहेगा जहां से आप रीलोड करेंगे, ये वाला ये फंक्शन है, इसको अपन कॉपी कर लेते हैं। ये कब रहेगा, आप कुछ भी चेंज कर रहे हैं तो उसको रिफ्रेश करने के लिए। तो अपन ने पीजी एडमिन ओपन करके रखा है ऑलरेडी, एंड यहाँ पे मैं कॉपी करके डाल देता हूँ। एंड जो भी डेटाबेस का जो भी अपन ने वहाँ पे जो इंफॉर्मेशन दिख रही है वो स्टोर होता है पीजी फाइल सेटिंग। नाम से ही समझ में आ रहा है, पीजी पोस्टग्रेस का जो सिनोनिम है P G underscore file underscore settings. तो आप इसको रन करेंगे तो आपकी सारी जितनी भी सेटिंग है यहाँ पे दिखाएगा वो। ये देखिए सारी सेटिंग का डिटेल अठारह इंफॉर्मेशन है। यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे अपन देख रहे हैं जो अपन ने फाइल में देखा है क्या था मेरा, सबसे पहले नंबर पे है मेरा लिसन पोर्ट। ये देखिए ये है। तो इसको यदि आप कॉपी करेंगे तो इसकी सेटिंग दिखाएगा कि क्या सेटिंग है। तो ये देखिए यहाँ पे देखिए ये नहीं दिखा रहा मुझे कनेक्शन सेटिंग क्योंकि ये कमेंटेड है, लेकिन यहाँ से स्टार्ट हो गया है लिसन अंडरस्कोर एड्रेस। तो मैं इसको देखूंगा यहाँ पे कंट्रोल भी, तो आप देखेंगे क्या क्या है स्ट्रक्चर है। सेलेक्ट स्टार फ्रॉम किया है, तो सोर्स फाइल मतलब आपका फाइल का पाथ कौन सी फाइल से इसमें आ रहा है। ये देखिए अभी कौन सी की बात कर रहे हैं अपन, postgres डॉट कॉन्फ, यहाँ पे उस फाइल से डिटेल आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे देखिए सोर्स लाइन किस लाइन पे है, यहाँ पे line number and sequence number order में top to bottom and name, तो अपने को क्या करना है, नेम। तो अपन ने क्या लिख दिया, नेम एंड जो कॉपी करके है लिसन एड्रेस। यहाँ पे जो सेटिंग है ये अपना रियल सेटिंग है, रियल वैल्यू है। तो सेटिंग देखेंगे तो इसके लिए क्या है मेरा, यदि मुझे कोई भी सेटिंग देखनी है तो आपको डेटाबेस में जाकर P G file setting where name equal to आपको वो डालेंगे लिसन एड्रेस, तो आपको मालूम चलेगा। ये तो स्टार है मेरा, स्टार मतलब मेरी लोकल मशीन है, किस सबको अलाउ करेगा। लेकिन जब आप क्लाइंट साइड पे होंगे तो यहाँ पे पर्टिकुलर I P डले होंगे कि कौन कौन से I P को वो अलाउ करेगा। इसको रन करके देखते हैं तो आपको सिर्फ एक रिकॉर्ड आएगा कि लाइन नंबर सिक्सटी पे है एंड स्टार है। ओपन करके देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए लिसन एड्रेस, यहाँ पे स्टार। यहाँ पे डिटेल देता है कि इसका मीनिंग क्या है, what I P address to listen on. तो इसका स्टार का मीनिंग भी दिया होगा, default to local host, use star for all. यहाँ पे क्या बोल रहा है, चेंज रिक्वायर्ड रीस्टार्ट। तो आप जब भी चेंज करेंगे तो आपका इसका मीनिंग है कि आपको डेटाबेस को आपका रीस्टार्ट लगेगा। यहाँ पे देखिए पोर्ट क्या है फाइव फोर थ्री टू, ये भी आपका चेंज रीस्टार्ट लगेगा। लेकिन आप जैसे नीचे जाएंगे तो कुछ चीज़ें रहेंगी जहाँ पे आपको रीस्टार्ट आपको नहीं करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं टी सी पी, यहाँ पे देखिए आपको रीस्टार्ट नहीं लिखा है, मतलब ये आपको सिर्फ रीलोड करेंगे आपका काम चल जाएगा, आपको जो डेटाबेस है आपको रीस्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं है। करके देखेंगे डेमो में। चलिए तो आप कोई पैरामीटर चेंज करते हैं। तो अभी अपने पास क्या है, एक पोर्ट है एंड मैक्स कनेक्शन। अभी देखेंगे तो अपने पास क्या है, मैक्स कनेक्शन अपन ने हंड्रेड है, अपन ने देखा है डेटाबेस में भी कितना है, यहाँ पे मैक्स है एंड अप्लाइड क्या है, ट्रू है एंड एरर कुछ भी नहीं है, मतलब अभी जो कनेक्शन है हंड्रेड है वो अप्लाइड है। आपके मैक्स हंड्रेड यूजर हो सकते हैं। अभी अपन इसको चेंज करते हैं टू हंड्रेड एंड देखते हैं कि इसके लिए री, रीस्टार्ट लगेगा, रीलोड लगेगा, क्या लगेगा। तो अपना यहाँ पे देख के लग रहा है चेंजेज रिक्वायर्ड रीस्टार्ट, मतलब आपको रीस्टार्ट करने से ही काम चलेगा, रीलोड करने से नहीं चलेगा। तो अपन ट्राई करते हैं। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको चेंज कर देता हूँ हंड्रेड से टू हंड्रेड एंड फाइल को मैं कर देता हूँ सेव एंड इस फाइल को अपन कर देते हैं क्लोज एंड डेटाबेस में अपन देखते हैं क्या हुआ। अभी हंड्रेड से क्या हो जाना चाहिए, टू हंड्रेड हो जाना चाहिए। तो आप जैसे ही रन करेंगे यहाँ पे देखिए टू हंड्रेड हो गया, false and setting could not applied. मतलब क्या हुआ कि आपने जो फाइल में चेंज किया है वहाँ पे हंड्रेड से टू हंड्रेड हो गया, लेकिन ये डेटाबेस पे अभी अप्लाई नहीं हुआ है। यदि आप hundred and one connection try करेंगे तो वो अलाउ नहीं करेगा। क्या कंडीशन थी अपने को वहाँ पे क्या चाहिए था, रीस्टार्ट रिक्वायर्ड था। लेकिन अभी अपन टेस्ट करते हैं कि ठीक है भाई रीस्टार्ट नहीं, सिर्फ रीलोड से देखते हैं चेंज होता है कि नहीं। तो रीलोड के लिए अपने पास दो ऑप्शन थे, एक तो कमांड लाइन से था जहाँ पे पीजीएस कंट्रोल करेंगे, जहाँ पे रीलोड करेंगे, या दूसरा फंक्शन के थ्रू। तो पहले अपन डेटाबेस में फंक्शन के थ्रू ट्राई करते हैं। क्या था, सेलेक्ट P G underscore reload underscore conf and bracket, मतलब ये पैरामीटर है। इसको अपन क्या करते हैं, रीलोड करते हैं। तो जो फाइल है, जो चेंज है वो रीलोड किया है। जहाँ पे आपको रीस्टार्ट करने की जरूरत नहीं है, वो सिर्फ इससे काम चल जाना चाहिए। लेकिन जब अपन ने मैक्स कनेक्शन देखा तो वहाँ पे लिखा था कि आपको रीस्टार्ट लगेगा ही, तो अभी फिलहाल कुछ चेंज नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए ये अप्लाइड हो गया है, ट्रू हो गया है। लेकिन अभी यहाँ पे अपन देखेंगे तो स्टिल वो क्या दिखाना चाहिए, टू हंड्रेड फॉल्स, क्योंकि अभी तक आपने रीस्टार्ट नहीं किया है। तो रीस्टार्ट के लिए वैसे भी कमांड लाइन लगेगा, अपन ने लास्ट टाइम स्टार्ट किया हुआ था, तो अपना वो विंडो ओपन है, उसी को यूज़ करते हैं। एंड वहाँ पे अभी एक दूसरा ऑप्शन है, ये भी देखते हैं। तो क्या था अपने पास, P G C T L, जहाँ से हमेशा यूज़ करते हैं स्टार्ट स्टॉप रीस्टार्ट, वहीं पे रीलोड ऑप्शन है। तो रीलोड मतलब आपकी जो फाइल है सारा रिफ्रेश हो जाना चाहिए। तो अगेन इसको फिर कनेक्शन करके देखते हैं। अपन ने वो कमांड रन कर दी है, फिर भी वो चेंज नहीं होना चाहिए, अभी भी फॉल्स है। मतलब अभी अपना प्रूफ है कि जब तक आपके जो पैरामीटर लिखे कि जो रीस्टार्ट करना है, आप जब तक उनको रीस्टार्ट नहीं करेंगे वो अप्लाइड नहीं होंगे। तो ये काफ़ी बड़ा फाइल है, इसको सिर्फ अपन एक दो पैरामीटर ही आज समझेंगे, बाकी के अपन जैसे जैसे अपने को जरूरत पड़ती जाएगी अपन समझते जाएंगे। तो अभी आज बेसिक कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, ठीक है भाई। अभी अपन करते हैं रीस्टार्ट। तो अपन क्या बोल रहे हैं कि आपको भाई स्टार्ट करना पड़ेगा। तो P G C T L इसको अपन करते हैं स्टॉप। ये कनेक्शन अपना ओपन है, मतलब अपना कनेक्शन चला जाएगा। यहाँ से अपन कर देते हैं स्टॉप एंड अभी अपन रीस्टार्ट करते हैं। तो क्या करेंगे, P G C T L and क्या था अपना कमांड, स्टार्ट। ये सेम ही फाइल है, सेम ही यूटिलिटी है, वहीं से स्टार्ट स्टॉप रीलोड सब कर रहे हैं। अभी अपन करते हैं स्टार्ट। तो देखिए आपका सर्वर स्टार्ट हो गया है। तो अपन ने क्या किया था, इसका कनेक्शन अपना क्या हो गया होगा, क्लोज हो गया होगा, लेकिन अभी रीस्टार्ट कर दिया है तो ये टू हंड्रेड चेंज हो जाना चाहिए, यहाँ पर ट्रू हो जाना चाहिए और अपने एरर हट जाने चाहिए। पहले अपन ट्राई करते हैं कनेक्ट करने का। ये देखिए अपना कनेक्शन चला गया क्योंकि अपन ने स्टॉप किया था सर्वर। अपन करते हैं इसको रिकनेक्ट अगेन। तो अभी देखिए क्या हुआ है, यहाँ पे देखिए आपको नीचे दिख रहा होगा मैक्स कनेक्शन अभी टू हंड्रेड हो गए हैं, यहाँ पे ये हो गया है ट्रू, अप्लाई ट्रू, एंड आपका जो एरर था वो हट गया है। तो यहाँ पे यदि आप फाइल करके देखेंगे, थोड़ा बड़ा साइज करेंगे तो आपका यहाँ पे टू हंड्रेड दिखाएगा, मतलब वो अप्लाइड हो गया है। तो हमेशा याद रखिएगा, आप जब भी कभी लाइव एनवायरनमेंट में काम कर रहे हैं बैंक वगैरह के लिए, तो आप इसको ऑफ वर्किंग आवर्स में करेंगे कि जब आपके कोई भी यूजर लॉगिन नहीं है, क्योंकि आपको क्या लगेगा, यहाँ पे ये रीस्टार्ट लगेगा। ये देखिए जहाँ पे रीस्टार्ट। अभी अपने कोई ऐसा पैरामीटर देखते हैं जहाँ पे कि अपने को रीस्टार्ट की जरूरत नहीं हो, सिर्फ रीलोड से काम चल जाए। नीचे देख लेते हैं कोई भी एक दूसरा पैरामीटर।
तो या तो जो कमेंट है इनको अपन ऑन कर देते हैं, जैसे अभी ये है तो यहाँ पे देखिए अपने को अभी कोई भी पैरामीटर यहाँ पे स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे लिखा नहीं है चेंज रिक्वायर्ड रीस्टार्ट, तो यहाँ पे नहीं लिखा मतलब ये अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि भाई ये तो कमेंटेड है, तो अभी इसकी कोई भी एंट्री नहीं होगी डेटाबेस में। जाके देख लेते हैं, कॉपी करते हैं, कंट्रोल सी एंड डेटाबेस में connection and copy paste and अपन इसको करते हैं रन, तो एक भी एंट्री नहीं है। एक ये वाला देखते हैं, इसके बाद जो एग्जिस्टिंग वाला है उसको चेंज करके देखेंगे। तो देखिए कोई भी एंट्री नहीं थी एंड अपन करते हैं इसको यहाँ पे कमेंट हटा देते हैं, ये देखिए कीप लाइव इंटरवल जीरो, तो इसको अपन कर देते हैं सेव एंड now इसको मैं मिनिमाइज करता हूँ एंड इसको अपन रन करके देखते हैं। तो देखिए वो एंट्री नहीं थी, अभी रन किया, लेकिन आपने जैसे ही रन किया यहाँ पे देखिए ये नया वैल्यू आ गया एंड ये ऑटोमेटिकली ट्रू है क्योंकि वो एग्जिस्टिंग था ही नहीं, तो बाय डिफॉल्ट वो क्या हो गया है, ट्रू हो गया है। फिर भी बेस्ट प्रैक्टिस है, आप जब भी चेंज करें आप इसको रीलोड कर दें। इसको आप रन करके देखेंगे आपका ट्रू ही रहेगा। अभी ऐसा पैरामीटर देखते हैं जहां पे कि ऑलरेडी वैल्यू है एंड उसको चेंज करते हैं, वहां पे रीस्टार्ट की जरूरत नहीं है। ऐसा देख लेते हैं कोई है नीचे पैरामीटर जो कि ऑलरेडी अप्लाइड है। अभी ये देखिए शेयर्ड बफर कितना है, one twenty eight M B and minimum ये इतना अलाउ रहता है। इसको चेंज करते हैं, अपन कर देते हैं five twelve, just double M B. ये ऑलरेडी है, यदि आप इसको सर्च करेंगे तो अपने को वन ट्वेंटी एट दिखाना चाहिए। आप डेटाबेस में जाएंगे, कॉपी पेस्ट करेंगे एंड इसको रन करेंगे तो अपने को क्या दिखाएगा, ये देखिए one twenty eight M B true, मतलब ऑलरेडी बफर आपका अप्लाइड है। ये सेम है, source line A one thirty पे है and sequence number five number का पैरामीटर है, कौन सी फाइल है, PostgreSQL dot conf file. ठीक है, अभी अपन ने क्या किया है, इसको चेंज किया है, इसको ओपन कर देते हैं सेव एंड क्लोज। Now इसको रन करते हैं तो देखिए आपका क्या हो गया है, फाइव ट्वेल्व हो गया है M B, false, setting could not applied. लेकिन इस कंडीशन पे अपन ने देखा है कि इसको रीस्टार्ट की जरूरत नहीं है, तो अभी अपन करते हैं रीलोड। तो रीलोड के दो ऑप्शन है, अपन दोनों से ट्राई करेंगे। फाइव ट्वेल्व को अपन अलग चेंज कर देंगे, अभी पहले फाइव ट्वेल्व देखते हैं जो कि डेटाबेस फंक्शन से देखते हैं। तो select P G underscore reload underscore conf, तो ये सारे जितने भी कमांड है ये मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। इसको अपन करते हैं रन, ये देखिए ट्रू हो गया, रीलोड हो गया है। इसको ओपन करते हैं रन, ये देखिए अभी भी क्या बोल रहा है, false setting could not be applied. ऐसा क्यों हुआ? ये इसके कारण हुआ। देखिए मैंने अभी इसको ओवरलुक किया था, यहाँ पे लिखा है चेंज रिक्वायर्ड रीस्टार्ट, मतलब इसको भी रीस्टार्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो अपन इसको नहीं, कोई दूसरा लेते हैं। तो दूसरा जहाँ पे कि ये देखिए टेम्प बफर यहाँ पे मुझे नहीं दिख रहा है, इसको ट्राई करते हैं। तो टेम्प बफर को पहले एक चेंज कर देते हैं एट एम बी के लिए, क्योंकि इसकी अभी वैल्यू नहीं होगी, एंड उसको फिर चेंज करते हैं। तो अभी अपन ने इसको किया है change eight M B, save, run करेंगे टेम्प बफर, ये देखिए स्पेस है, इसको हटाइए एंड अपन देख लेते हैं एट एम बी ट्रू है। अभी इसको चेंज करते हैं अपन एट एम बी से अभी अपन करते हैं इसको sixteen M B and now save. अभी रन करते हैं सेम कमांड, तो यहाँ पे क्या sixteen M B and true. तो यहाँ पे देखिए अपने को इवन रीलोड की ज़रूरत भी नहीं पड़ रही है। लेकिन हमेशा जो बेस्ट प्रैक्टिस है कि आप जब भी चेंज करते हैं कोई भी पैरामीटर इस तरह का जहाँ पे कि रीस्टार्ट की ज़रूरत नहीं है, हमेशा आप पीजी रीलोड कॉन्फ इसको रन करिए, या दूसरा ऑप्शन है कि पीजी कंट्रोल रीलोड को रन करिए। तो हमेशा भले आपके ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है, लेकिन प्रैक्टिस बोलती है कि आप इसको हमेशा रन करिए कि आपका इन केस आपका कोई पैरामीटर चेंज नहीं हो तो वो इससे रिफ्रेश हो जाए। तो देखिए अपना चेंज हो गया, इसको आप रन करेंगे एंड इससे आपका वो पैरामीटर दिखेगा temp buffer sixteen M B true, and अभी से वो क्या करने पर लगेगा, सिक्सटीन एम बी रीड करेगा। तो ये तो अपन ने एकदम बेसिक समझा है कि क्या होती है फाइल, किस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट, इसको जनरली आप वेरी केयरफुल टच करिएगा। इसके बाद में एक और फाइल होती है ऑटो वाली, उसको अपन समझेंगे जनरली, उसके थ्रू अपन चेंज करेंगे। तो इस वीडियो को अपन यहाँ पे स्टॉप करेंगे, लेकिन अपने जो ये फाइल है PostgreSQL dot conf very important है एंड आगे अपन जैसे जैसे चेंज करते जाएंगे वैसे वैसे अपन इसको यूज़ करते जाएंगे। आज अपन ने एकदम बेसिक समझा है, जो स्टैंडर्ड रहता है, प्रोसेस रहता है कि किस तरह चेंज कर सकते हैं, कब रीस्टार्ट लगेगा, कब सिर्फ आपको रीलोड लगेगा, ये अपन ने समझा। तो इससे और भी जो फाइल है वो अपन आगे आने वाले वीडियो में समझते जाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय, thank you.
दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक करना ना भूलें। Thank you, bye.